है यह फ्रेंद्स वेल्कम टो शौंग ट्रेंड अज भात करेंगे टेस्टी वाइट काम्पनी के बारे में को देखते हैं इस कम्पनी सब्सक्राइब कर लिए तो इमेडियटल कर लिए तक आपको बहुत बहुत बढ़ी है स्टॉक आपको मिलता रहेगा जो कि आप अच्छा सा गेन ले सकते हैं ठीक है और उसके साथ में आपको यहां से लंग्टरम इन्वेस्टमेंट का स्टॉक के बारे में भी जरूर जानकरी मिल जाएगा और उसके बाद में आप फणनने इस चैसे हम करते हैं आप जरूर सिख सकते हैं चले करते हैं बीडियो अभी अवि टेस्टीवाइट चौकमपनी फ्लाइब है तो रेजल्ट के ओपर भी स्टार्ट कर लेते हैं अभी अगर देखेंगे यह 3700 करोर का मार्केट क्या आप है अगर हम आरुशी देखते ह वरोश यह अगर देखते हैं डेट 0.56 से डेट में थोड़ा सा पहले देट थोड़ा जादा था अभी डेट अभी 0.56 से अभी अगर इसका हम देखते हैं चल रहा है 14543 के पास में अभी अगर हम देखेंगे यह स्टॉक में अगर हम देखेंगे आज के दिन में कुछ 7% तक आज इस्टॉक में फॉल आया है देखिए अगर हम चेक करते हैं आज के दिन में यह इट पॉइंट फाइब परसेंटेज का फॉल आ हजार तीरा सो पॉइंट का फॉल है ठीक है तो इस टॉक में क्या करना चाहिए आखिर तक बने यह में जरूर आपको बताऊंगा तो यहां पर दिखेंगे 55 परसेंटेज का डेलिवरी आज के दिन में उठाया गया है अगर इस टॉक का अगर हम देखते हैं इसका रेजल्ट अगर देखते हैं तो रेजल्ट में देखिए रेजल्ट में 90 करोड था लास्ट सेप्टेमबर म हुआ है अगर हम प्रॉफिट देखते हैं नेट प्रॉफिट पहले नेट प्रॉफिट टेन फाइब करोड था अभी अगर देखते हैं ऊन पइंट-3 करोड का नेट प्रॉफिट है यह मैं बिलकुल यह करना ही पड़ेगा जोकी इसेल्स में डिक्लाइन और अब तिक करोड का प्रफिट है अगर लास्ट फॉर कॉर्कॉटर का अगर हम देखते हैं फॉर कटर लास्ट फॉर कटर का वर सेल्स भी हम देखते हैं यहां पर फोर रिजर्व है यहां पे पॉजिटिव चीज आपको जरूर नजर आएगा जो कि लास्ट क्वाटर में 175 क्रोड का यहां पे बॉर्विंग था बॉर्विंग अभी 120 क्रोड हो चुका है तो इसी साब से बॉर्विंग में यहां पे उन्होंने लोन पेमेंट किया है तो अभी का दखेंगे तो 42 क्रोड का था तो यहां पर WIP मेंं उनका 58 क्रोड हैऊ वों अगर प्रोडिंग देखेंगे प्रो मोटर का क्योंडॉडिंग कुछ प्रोब्लेम में तो नहीं है एक बार देखते हैं प्रोमोटर होल्डिंग कंस्टांड है प्रोमोटर का कोई भी एक स्टॉक भी कुछ भी एक सेल नहीं हुआ है मार्केट में और सेवेन्टी फॉर्पॉइंट वॉर्पॉइंट चो में यहां अगर हम देखते हैं तो करेंगे इंग्र हैं इनक्रीज यहां अब में है घ्रिंड्स अभी सेर वल्डिंग पेटर्न में को इ प्रोब्लेम नहीं है तो Jersey zhp से में से मेंन सहलब तो अगर देखते हैं छाट पर लेते हैं फिरन अब हम चाट पह आ चुके तो हमेसा मैं आपको बfyegह बोलता था कि ऑ Anderson बढ़ी अबरेज में यह स्टॉक में हमेशा एक बड़ी अपर्चनिटी बनके आता है मैंने आपको बताया भी था मैं बिल्कुल भी मानता हूं कि मैंने आपको जरूर बताया था लास्ट वीडियो में 200 बढ़ेज के पास में आ रहा है यह स्टॉक को हम लेके चल सकते हैं जर हम बात करते हैं यहां पर स्ट्रंग सोपोर्ट स्पोर ठीक है मतुंड़ेत धbereich सपोर्टस st별 को ब्रेक करच्ब करें बाभी अगरे मैं डेखें लेक्स सपोर्टि आपका बनके आता है मेरे ईधाव से जो सपर्ट्क बनके आएक तो यहां यहां तक आ सकता है थार्टिन थाजन शिक्स थार्टी एड तक आ सकता है लेकिन इसा कोई ग्यारेंट नहीं कि स्टॉक प्राइस यहां तक आएगा क्योंकि हमें बिल्कुल भी पता नहीं है कि स्टॉक कहां तक आ सकता है ठीक है अगर यहां से स्टॉक अगर आ भी सकता है फि क्योंकि अगर स्टॉक को अगर हम देखते हैं अभी यह वन डे का चार्ट है ठीक है वन डे का चार्ट पे जो सपोर्ट निकल करके आता है 13638 के पास में अगर स्टॉक आता है तो बिल्कुल मेरे हिसाब से आपको बाइंग बनता है अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेना चाते हैं स्टॉक में थोड़ा सा पोजिशन बना के चल सकते हैं आजस्द कोई रिस्क ही नहीं क्योंकि अगर कंपनी ने प्रोमोटर ने अगर स लेजर भी ग्रोइंग होते जा रहा है ठीक यह की चीज है कि हाँ यहां पर क्वाटरली रेजल्ट तो इंप्यक्ट हुआ यह चीज तो हमें मानना ही पड़ेगा ठीक है तो लेकिन इसा बिल्कुल नहीं है कि एक दो क्वाटर का रेजल्ट खराप होने के बाद में स्टॉक कों सेल करके निखल जाएंगा अब लास्ट गटार में देख से नहीं यहां पर यून का क्वाटर में कैसा इंप्यक्त हुआ था फ्यूप्ती करोट कर यहां पर स्यल्ट हुआ था अभी अगर देखेंगे यहां पर इस्टाइबर हम यह और मॉंतली चार्ट देख लेते हैं कि देखिए अगर हम इसका मॉंतली चार्ट देखते हैं यहां पर दिखिए इसमें किसी को कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं कि स्टॉक में कुछ प्रोब्लेम है अगर हम इसका बीएसी का चार्ट ओपन करेंगे तो यहां पर बेहतरी ने के नजर आएगा देखिए कि यह वान मॉंत का चार्ट हमने उपन करके रखा है देखिए स्टॉक में बढ़ी असा रिटान दिया है अगर आप देखेंगे ना कहीं पर स्टॉक में मुड़के भी नहीं देखा है 2014 से देखिए अगर अभी देखेंगे लास्ट सवेन यर का भी डाटा अगर देखते हैं तो यहां पर देखिए अगर स्टॉक में अगर किसने बने हुए हैं यहां पर 2014 से लेकर अभी तक अभी तक क्लोजिंग लेबल पर भी बैठे हुए है ना फिर भी आपको आपको 65 x multiply किया है आपका capital को ठीक है 6500 परसेंटेज का रिटन दिया है तो एक मल्टिवेकर स्टॉक आप बिल्कुल सेल मत किजिए क्योंकि यह साथ दोर कभी-कभी आता है देखिए यहां पर अगर हम बात करेंगे 2018 में देखिए 2018 उन्हें जहां पर बिल्कुल मूब भी नहीं हो रहा था यह स्टॉक नहीं काफी सारा स्टॉक मार्केट का हाल यह साही था 2018 जिनोंने निकल के जा चुका है तो यहां पर स्टॉक में इंपक्ट आया है क्योंकि यह क्वाटरली रेजल्ट अच्छा पेस नहीं किया है यह हमें बिल्कुल भी मानना पड़ेगा इग्नौर नहीं कर सकते हैं लेकिन अगर आपका पोर्टफोलियो में आपने आल टाइम हाई पर ब इंदा सोओ किजिए ठीक है आपको यह लेवल जरू दिख सकता है यह जो लेवल है यह जो लेवल लेवल तो दिखी सकता है कोई प्रोब्लम नहीं क्योंकि यह 13700 का लेवल ले मैं कब ले सकते हैं ठीक है मैंने अभी एंट्री नहीं लिया हूं ठीक है मैं लेकिन सोच रहा हूं एंट्री लेने के लिए मेरा कहीं से प्रॉफिट बॉकिंग जिसे आयेगा तो यह इस्टॉक में बिल्कुल मैं एंट्रियों गार्व करना है तो भी कर सकते हैं कोई बुरा ही नहीं है लेकिन फिर भी लेवल मुझे लगता है जरूर आ सकता है क्योंकि रेजल्ट भी खराप हुआ है और इसी सबसे मार्केट ने रियाक्ट किया है और चार-पांच परसंट का यहां पर फल बिल्कुल आ सकता है ठीक है अगर आपको पोजिशन बनाना है वो लेवल पर बिल्कुल पोजिशन बना लेने की इतना जरूरत नहीं जब आपको पोजिशनल ट्रेड करना है स्टॉक में बने रहेंगे तो यह आपको गैन ले सकता है आपको एक साल करना पड़े तो कि यह ना क्या प्रोब्लम है हमारा जो जहां पर एक्सपेक्टेशन है थाटी परसंट का यहां पर फिप्टी मिल रहा है तो कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं यह सा स्टॉक में बने रहेंगे तो करके अच्छा सा गेन ले सकते हैं ठीक है आपका अभी टाइम वेस्ट ना करते हुए मतात्म कौन से स्टॉक पोजिशन में बनाया हो फ्रेंस आपको डरने की रिजन नहीं आप बि ले टाइम हाई तक बिलकुल एस्टङ को लेके चल सकते हैं कि एक ही सजार चारटर से पहले मद भेचिए है फिर से आप को admits से पहले स्टॉक मत किजिए हापको यह जरूर्ट देखनेterm蛎 को मिल जाएगा ममत Lesati लेकिन हो जाएगा जब यह इक हैक्क्ति बड़ी ऐसा आपको एक दो मतलब एक हपते का बीच में इसका टार्गेट आचीब हो जाएगा ठीक है एक रेजल्ट आने दीजिए नहीं तो किसी भी ऑपरेटर यहां पर एंट्री लेंगे न तो उस ताइम पर आपका मतलब रेजल कभी कभी खराप होने की बाउजद भी स्टॉक आल टाइम हाई लगा लेता है अपने देखा होगा बहुत सरा स्टॉक है ठीक है अपसल मत किजिए फ्रेंज मेरा यह रिक्वेस्ट है लेकिन जो भी करना है आपका क्यापिटाल है आपको डिसाइड डिसिशन ले यहां और स्टॉक का जो आल टाइम हाई रहेगा मैं यहां तक ड्राग करके चलूँगा मुझे कोई भी प्रोब्लेम नजर नहीं आता है यहां पर फॉर्टीफए परसंटेज का गयन का बिल्कुल प्रोबेबिलेटी है उसी बेस पर मैंने स्टॉक में एंट्री लिया हूं अगर चैनल पर नया है चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लेजए थैंक्यू बर्यमाच पर वाचिंग इस वीडियो मिलते है नेक्स्ट वीडियो में